हेलो बच्चों, वेलकम बेक टो ये चैनल, नॉलेज इस पावर, तो अभी हम वान थर्टीट पे जो त्रिसरा ट्राइडीज है, इसको अभी हम सॉल्फ करेंगे, पहले जो चोटा ट्राइडीज था, इसको हम पिछले वीडियो में सॉल्फ कर चुके हैं, ठीके, तो यहाँ पे क्या दिया है ट्राइडीज में, classify the following polynomials as monomials, binomials, binomials and trinomials, तो जहाँ पे three expressions है, जहाँ पे देख सकते हैं, three है, यहाँ पे three है, यहाँ पे two है, और यहाँ पे one है, ठीके, यहाँ पे one है, तो यह सारा जो चीज है, polynomials, यह आपका polynomial से, ठीके, यह monomials से, यह binomials से, और जहाँ पे three expression है, वो आपके सारा trinomials से, यह आपका binomials से, ठीके, यह binomials से, यह binomials से, यह monomials से, और यह trinomials से, यह दोनो, ठीके, अभी next क्या दिया है, construct three binomials with only x as a variable, only x as a variable लेके, आपको तीन binomials बनाना है, binomials मतलब two terms रहेगा, ठीके, तो x square plus 3, ऐसे आप लिख सकते हैं, ठीके, 2x plus 3x, ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीके, यह फिर, x square minus 4, ऐसे भी लिख सकते हैं, यह आपका, x का only variables के साथ, आपने बना है, अभी next, चलते हैं, three binomials with x and y, ऐसे variable, तो x square plus y, ऐसे आपका, binomials यह आप मना रहे हैं, इसलिए, और x plus y भी बना सकते हैं, sorry, y, यह फिर, 2x minus y, ठीके, इस तरह से आप मना सकते हैं, अभी क्या है, three monomials with x and y, ऐसे variable, monomials मतलब एक ही रहेगा, x square y, या, 2xy, या फिर, 5x square y, ठीके, तो इस तरह से आप बना सकते हैं, फिर, two monomials with four or more terms, two monomials with four or more terms, तो इसको आप ऐसे कर सकते हैं, x square plus y plus z minus 3, ऐसे भी कर सकते हैं, two x plus z square plus p minus y plus 5, ऐसे भी कर सकते हैं, monomials four or more terms दिया है, ठीके, तो इसमें four है, इसमें five है, तो इसी साब से आप दोनों तरह के आप दिखा सकते हैं, तो आज के लिए इतना ही, फिर, next video में हम मिलेंगे, till then good bye, stay tuned.